नमस्कार, हमारे YouTube channel L N B electrical में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस video में आपको dcurrent मेज़र कैसे करें इसके बारे में बताएंगे, और जो हम dc current को मेज़र करेंगे वो क्लैम्प मीटर के द्वारा हम मेज़र कर कर आपको दिखाएंगे। ठीक है, क्लैम्प मीटर के द्वारा dc current को कैसे मेजर करें। तो dc current को मेजर करने के लिए मेनली डीसी सोर्स की भी आवश्यकता होगी। तो देखिए, हमने डीसी सोर्स की जगह ये हमारा एक अ, अ, बैटरी लगा हुआ है, ठीक है, बैटरी सोर्स। इसी में हम जो इसकी सप्लाई दी गई है, ठीक है, इसी में मैं dc current को मेजर करूंगा। ठीक है, तो ये बैटरी अभी चार्जिंग मोड में है। ठीक है, ये इन्वर्टर के द्वारा लगा हुआ है, आप देख पा रहे होंगे। ठीक है, इसी के द्वारा कनेक्शन की गई है सारी। तो सबसे पहले कैसे मेजर करें, तो मैं ये बैटरी और इन्वर्टर का एक उदाहरण लिया कि इसके म-, इसमें आप कैसे, अ, dc current को मेजर करें। तो अभी देखिए, हमारा इन्वर्टर, इन्वर्टर जो है ये चार्जिंग मोड में है। ठीक है, अभी बैटरी चार्ज हो रहा है। ठीक है, इस मोड में एक बार हम क-, dcurrent को चेक कर कर देखेंगे, लेकिन अभी जो dc current हम चेक करेंगे यानी कि चार्जिंग मोड में, ये बताएगा कि बैटरी कितना करंट ले रहा है, यानी कि बैटरी हमारा कितना एम्पियर, कितना करंट कंज्यूम कर रहा है, ठीक है, चार्जिंग के दौरान। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए, हमने जो क्लैम्प मीटर लिया है इसे सबसे पहले डीसी, डीसी एम्पियर में हम सेट कर लेंगे, और ये लाइट का बटन है, लाइट की आवश्यकता तो होगी नहीं, इसीलिए हम लाइट को ऑफ कर दे रहे हैं। ठीक है, और ये जीरो सेटिंग है, इससे हम जीरो सेट कर लिए। अब आपको मैं कर कर दिखा रहा हूं कैसे करें। अब क्लैम्प मीटर को इस जगह लगाएंगे, अभी जो मेजर होकर आएगा, ठीक है, वो किसे बताएगा, dc current को बताएगा, और बैटरी कितना करंट ले रहा है चार्जिंग के दौरान उस करंट को बताएगा। तो चलिए हम इस वायर पर लगाते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे 9.45 यानी कि थोड़ा सा फ्लक्चुएट होता है। ठीक है, 9.8, 9.3, ठीक है, इतना एम्पियर dc current कंज्यूम कर रहा है बैटरी। ठीक है, या बैटरी को दी जा रही है, बैटरी इतना, अ, dc current कंज्यूम कर रहा है। अब हम देख रहे हैं, अब हम देखेंगे जो मेन लाइन आया हुआ है ना, ये मेन सप्लाई जो आया हुआ है हमारा, इस सप्लाई को हम ओपन कर देंगे। इस सप्लाई को हमने ओपन कर दिया, आप देख पा रहे होंगे। अब इस सप्लाई को ओपन करने के बाद, इस सप्लाई को ओपन करने के बाद अभी हमारा इन्वर्टर चल चल गया लोड पोजीशन में, ठीक है। यानी कि इसके द्वारा कुछ लोड कनेक्ट की गई है, कनेक्ट ऑलरेडी है। अब हम इसकी करंट चेक करेंगे, यानी कि ये करंट जो बताएगा, ये करंट क्या बताएगा कि हमारा लोड कितना एम्पेयर ले रहा है, ठीक है, जो लोड कनेक्ट है वो कितना करंट ले रहा है। तो चलिए अब हम इसमें फिर लगाते हैं। अब आप देख पा रहे होंगे हमारा जो लोड लगा हुआ है, ठीक है, वो ले रहा है 3.9 या 4 एम्पेयर के आसपास, ठीक है। तो इसी प्रकार से टेस्ट करना है। अभी जो हमारा करंट बता रहा है, ये कौन सा करंट बता रहा है, ये लोड का, लोड कितना हमारा, यानी कि इन्वर्टर, इन्वर्टर कितना करंट ले रहा है और जो लोड जुड़ा हुआ है वो कितना करंट ले रहा है। तो इस video में इतना ही। मैं आशा करता हूं कि आप सभी समझ पाए होंगे। धन्यवाद।